इस वीडियो में हम देखेंगे MSBTE passing criteria के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये डाउट रहता है कि नेक्स्ट सेमेस्टर में जाने के लिए हमें कितने सब्जेक्ट क्लियर करने पड़ेंगे, तो इस वीडियो में हम इसी के बारे में फुल डिटेल जानकारी लेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं फर्स्ट ईयर से सेकेंड ईयर में जाने के लिए कितने सब्जेक्ट पासिंग चाहिए और एटीकेटी क्राइटेरिया क्या है। तो फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स को थर्ड सेमेस्टर में जाने के लिए फर्स्ट सेम और सेकंड सेम मिलाकर एटीकेटी होना जरूरी है। अब ये एटीकेटी पासिंग के लिए फर्स्ट और सेकंड सेम में कितने सब्जेक्ट पास चाहिए वो देखते हैं। तो आपको आपकी फर्स्ट सेम की मार्कशीट देखनी है, उसमें आपको टीएच के सामने ईएसआई लिखे हुए सब्जेक्ट काउंट करने हैं। उसके बाद आपको अभी जो सेकंड सेमेस्टर का रिजल्ट आएगा उसमें भी आपको टीएच के सामने ईएसआई लिखे हुए सब्जेक्ट काउंट करने हैं। उन दोनों सेमेस्टर सब्जेक्ट की टोटल आपको इस बॉक्स में देखनी है। हमारे केस में फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर मिलाकर छह सब्जेक्ट है, तो हम छह के आगे कितने लिखे हैं वो देखते हैं। यहाँ चार लिखा है, यानी आपको सेकंड ईयर में जाने के लिए छह सब्जेक्ट में से मिनिमम चार सब्जेक्ट में पास होना पड़ेगा, तभी आप सेकंड ईयर में जा पाओगे। अब सेकंड ईयर से थर्ड ईयर में जाने वाले स्टूडेंट्स का पासिंग क्राइटेरिया देखते हैं, तो उन्हें सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू में ऑल क्लियर और थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर मिलाकर एटीकेटी चाहिए होगी, तभी वो फिफ्थ सेमेस्टर में जा पाएंगे। एटीकेटी सब्जेक्ट की काउंटिंग हमने फर्स्ट ईयर को बताई वैसी ही करनी है। थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर की हमारी टोटल ग्यारह आई है, तो हमें ग्यारह में से मिनिमम आठ सब्जेक्ट पास चाहिए होंगे। आपको इस बॉक्स में सब्जेक्ट के टोटल के सामने जितने पास सब्जेक्ट मिनिमम चाहिए वो देख लेने हैं। इस बॉक्स की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। अब जो स्टूडेंट्स फाइनल सेमेस्टर में थे उनको तो एक सब्जेक्ट भी बैक लगा तो वो इंजीनियरिंग में एडमिशन नहीं कर पाएंगे। फाइनल सेमेस्टर में आपको सभी सेमेस्टर ऑल क्लियर होंगे तो ही इंजीनियरिंग में आपका एडमिशन होगा। आपको कोई डाउट होगा तो आप नीचे कमेंट करके हमें पूछ सकते हो। Thanks for watching.